Hello Friends आज मैं आप लोगों से कला परदर्सनी के बिसे में बात करूँगा कि कला की परदर्सनी COVID-19 के समय हमें कब, कहां और किसके साथ करना चाहिए और नहीं करना चाहिए आज मैं अपने कुछ पुराने catalogs जो मेरी पुराने exhibition के catalogs हैं, मैं आपके साथ share करूँगा यह catalogs मैंने अपने plants के साथ लगा रखा है कि ताकि थ्वालूक Whyz देखने में अच्छा लगे और plants भी मैं अपना आपको दिखा सकूँ, क्योंकि मैं plants lover भी हूँ पेंटिंग स्लवर के साथ साथ मैं प्लांट्स का बहुत बड़ा सौख है मुझे तो आप भी अपने गरों में प्लांट्स लगाएं प्लांट्स को भी बढ़ावा दें ताकि हमाई तरफ चारों तरफ हड़ियाली बने रहें तो आईए आज हम पेंटिंग के विशे में बात करते हैं कि पेंटिंग की परदस्ति हमें COVID-19 के समय कब कहां और किस के साथ लगाएं इससे पहले कि हम बात करें कि परदस्ति कब कहां और कैसे लगा चाहिए मैं अपने कुछ कैटलोक्स आपके साथ सेर करूंगा तो ये तीन catalogs मैं आपके साथ share करूँगा तीनों catalogs के अलग-अलग different different value है और इन तीनों catalogs देखने के बाद आपको समझ में खुद आएगा कि हमें कौन से परदर्सनी कब कहां और किसके साथ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए तो आप ये तीनों catalogs ध्यान से देखें और फिर समझें और फिर मुझे भी बताएं कि आपको कौन से catalogs से कितना क्या चीज़ सिखने मिला हाला कि मैं अभी आपको explain करूँगा कि कौन से catalogs मतलब कहां पर क्या गलतिया हुई मुझसे कहां नहीं हुई तो ताकि आप से ये चीज़ें ना हो तो मेरे पास बहुत सारे catalogs है मैंने 50 के उपर exhibition कर रखे हैं लेकिन बहुत सारी catalogs दिखाने से अच्छा है कि मैं आपको कुछ 3 best catalogs दिखाऊं आपको जिससे आपको भी कुछ सिखने मिले और कुछ समाझने मिले तो आज मैं 3 catalog आपके साथ ये share करूँगा पहला catalog जो है आज जो मैं share करने वाला हूँ वो है सरधानजली जो 12 से 16 September 2011 में Visual Art Gallery India Habitate Center में हम लोगोंने exhibit किया था जिसमें एक gallery है जो अनसुका Art and Design PVT Ltd करके है इन्होंने मुझे परमोट किया था ये responsors हो था उन्होंने मुझे एक chance एक मौका दिया था दिल्ली से ले कि मतलब All over India से जो बड़े-बड़े आर्टिस्ट थे उनके साथ एक exhibition करने का मौका मिला था मुझे इसमें तो आप भी कोसिस करें कि मतलब कोई अच्छे banner कोई बड़े banner के अंदर कोई sponsored exhibition आपको मिले जिसमें आप participate कर सकें लेकिन शुरुवात में अगर आपको कोई sponsored नहीं मिल रहा है तो अभी आप सिर्फ जो पैसे आप किसी ग्रूप सो में investment करेंगे वो अपने work पे investment करें उस पैसे का investment अपने work पे अपने कारिये पे करें फिलाल आप ये work देखें और फिर मैं आपको साथ बाते भी करता रहूँगा इसमें काफी तमाम इंडिया के तमाम बड़े आटिस्ट इसमें exhibition में participate किये थे एक मैं ही था इसमें जो उसमें growth कर रहा था श्टगल कर रहा था और सुरुआती दोड़ था मेरा और उनका बहुत बहुत धन्यवाद जिन्हों ने मुझे ये मौका दिया इन लोगों के साथ इन बड़े आटिस्टों के साथ मुझे एक मौका दिया कि मैं इनके साथ भी exhibition कर सको इस exhibition का जो चीप गेश्ट थे इस exhibition के वो थे बहुत कूचिन के वर्क से बहुत कुछ सीखने मिला तो ऐसे exhibition में जुड़ी है जहां पर आपको बहुत कुछ सीखने मिले देखने मिले और एक अच्छा बेनर हो जितले जो अच्छा रिस्पॉंसर हो जो आपके वर्क को अच्छे जगह पर डिस्प्ले कर सके अब इसमें काफी साड़े लोग मेरे पहचान के विए हैं लेकिन मैं इसमें अब किसी का नाम बेगरा नहीं ले रहा हूँ सिर्फ वर्क देखी आप जब मेरा वर्क आएगा तो मैं आपको बताऊंगा अभी मेरा वर्क आएगा तो मैं आप बात करूंगा इसमें जो चीजें चरह करण और ंट है यह जो मेरा वर्क भात है काफी चर्चा में था यह उसमें पर हमें चर्चा के बात करोंगा लाद है जो है वो अल्फा वेटिकल चलता है तो आप सुचोंगे मेरा नाम कब आएगा यह देखिए यह मेरा कैटलो यह जो मेरा वर्क है जो हुसेन साब का वर्क देख रहे हैं ब्रस के साथ यह मेरा वर्क है इसमें जितने कलाकारों ने वर्क किया है उन्होंने नीचे कुछ लिखा था वो बहुत ही प्यारा कोटेशन और बहुत ही प्यारा वर्क था यह काफी चर्चा में था यह वर्क बहुत ही वहां पे चर्चा में था यह कारी तो मैंने इसमें जो कोटेशन लिखा था पीढ़ी धर पीढ़ी चलता रहा यह सिल्सला ना कलाकार मरा ना उसकी कला तो ऐसे सभी ने कुछ ने कूछ Compulsion लिखा था मैंने भी लिखा था ये car ये वहाँ पर बहुत ही सरह struggling गया सब लोगों के द्वारा और लोगों ने बहुत इसको पसंद किया वरको और ये last में artist के details होते हैं कि कौन से artist कहां से हैं क्या कर रखा है अब हम second catalog के बारे में बात करेंगे, second catalog display करेंगे first catalog से आपने और हमने यही सिखा है कि एक अच्छे banner, एक अच्छे response rate के अंदर अगर आप exhibition करते हैं, अच्छे आर्टिस्टों के साथ अगर आप work करते हैं, exhibition करते हैं, तो आप जल्दी growth करते हैं अब यह हमारा second exhibition के catalog है, यह exhibition भी विजवल आट गैलरी इंडिया habitat center में लोधी रोड में वह था, 2013 में, अब 11 से 13 में आ गया हैं, इसके बीच में भी हमने काफी exhibition किये, लेकिन अब कुछ जो main है catalog को दिखा रहा हूँ, कि इसमें भी हम लोगों ने बहुत सारे खर्चे किये, बहुत सारे investment किये, और इसमें भी कुछ आर्टिस्टों के work sale हुए, कुछ के नहीं हुए, तो यह जो चीजें हैं, हमने इसमें क्या-क्या खर्चा खुद से किया, उसमें क्या था वो रिस्पॉंसर्टों था, तो दोनों में बहुत अंतर है, एक रिस्पॉंसर्टों के अंदर आपको बहुत सारे बड़े-बड़ आर्टिस्ट मिलें, अच्छा बेनर मिला, अच्छे लोग मिलें, और इसमें आपका एक दोस मुश्किल दोर चल रहा हैai COVID-19 के समय में, तो अपने पैसे investment जो आप gallery में करोगे उस पैसों को आप अपने painting में, इंस किल में खर्च करें, जदा जज़दा आपने skill develop करें उस पैसों को अपने work में लगाएं, exhibition के लिए आप इंतियार करें अच्छे गैलरी के साथ कॉंटेक्ट करें अच्छे गैलरी को अपना वर्क मेल करें अगर उनको आपका वर्क अच्छा लगेगा तो आपको जो रिस्पॉंसर करेंगे तो आप यह इंदियार करें मैं इसमें भी बहुत सारे फ्रेंड्स हैं मैं सभी लोग फ्रेंड्स यें लगवग विश्री के लिए GREG के लिए के नाम विए नहीं ले रहा हूँ कि क्या है मैं अपने WORK के बारे बुदा नाता हूं और मेरे 5 सरी जिसमें से 4 Sバイid आउट हो चुके हैं वस ये एक मेरे पास बचा हुआ है भी अब तीसरा और आखरी कैटलोग के विसे में बात करते हैं ये और मेरा बहुत अच्छा वर्क था ये भी मेरे पास रखा हुआ है तो अब हम नेक्ष्ट कैटलोग के बारे बात करेंगा और आप अंतक बने रहे हैं मेरे से ताकि मैं आपको बताओं कि आप मेरे साथ exhibition बिल्कुल मुप्त बिना पैसे खर्च किया आप मेरे साथ exhibition कैसे कर सकते हैं ठीक है तो पहले मैं आपको अपना catalog दिखाऊंगा कि यह जो मतलब last catalog है मेरा यह तिस्टा जो catalog है जो मैंने discovery प्रश्वरी बिस तेरह में यह start किया था तो इसमें मैंने क्या किया देखा कि जब इसका नाम मैं डिस्कवरी रखा और मैं देखा कला और कलाकार बने बहुत साड़े कला कला कारों को जोड़ा तो मैंने का इसका नाम discovery of art and artist ही रखूंगा मैं तो फिर जो मैंने next एईवसन कि discovery वो जो सिलसला चला और चलता ही रहा थमा नहीं फिर वो हम बीच में मैंने अपने आप को स्टॉप लगाया कुछ क्योंकि जो भी गयलरी बूक करूँगा जो मेरे भीवर्स हैं, जो मेरे सबस्काइबर हैं, जो अब इस चैनल के थूरू भी जो मेरे साथ जूड रहे हैं, उन सब को एक चांस, उनको एक मौका दिया जाएगा, मेरे साथ एक चांस, उनको एक मौका दिया जाएगा, मेरे साथ एक चांस, उनको एक मौका दिया यह हमने 6 मई 20-13 को हमने यह लाइट कला एकाडमी गैलरी में गैलरी नमर 7 और 8 मई एक जिसन किया था हमने अब इसमें भी जो हैं साफी लोग मतलब जितनी लोग हैं लगबग मेरे फ्रेंड ही हैं तो मैं किसी भी फ्रेंड्स का नाम ने ले रहा हैं यहां पर सिर्फ वर्क द किये हैं तो अब मैं इस चैनल के माध्यम से मुझे उस समय जानकारी नहीं था यूट्यूब के विसे मितलब मैं यूट्यूब से जूड़के भी अगर अपने दोस्तों अपने लोगों को अपनी कारी को मतलब आगे बढ़ा सकता हूं अगर उस समय जानकारी होती तो कि मैंने जो एक नया पहल चाओ किया है इसमें लोगों से पैसे नहीं लेने हैं उनको भी उनके कारे को भी एक मौका देना है आगे बढ़ने के लिए तो जो भी नए दोस्त जो भी मेरे वर्क को देख रहे हैं जो वीडियो मेरे देखते हैं यूट्यूब मेरे ब्यूवर स हैं उनसे निवेदन है कि आप मेरे वर्क को देखते रहें और कंटिनू में साथ बने रहें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें मैं जो उसमें कारे करता हूं सिर्फ एक छोटे लेवल को करता हूं क्या कि वो बच्चे सीख जो भी इस डेंट्स है या जो भी दोस्त दोस्त में हैं जो नए लोग वो कुछ स्कैंज का मैं तोकि आपना अबाज के में पर्शिपेट करने के वाशरों कि अपना यूग्rices स्टुडेंट्स मेरे फ्रेंड्स है जिनको मैंने हेल्फ किया है ये देखे हिंदुस्तान टैम्स में लिखा भी था मिने कुमर पांडे हेल्फ अलसो बड़िंग आर्टिस्ट तो मैंने कई सारे कार किये हैं और अभी भी मैं करना चाह रहा हूं तो आप लोगों की सपोर्ट क को लाइक शेर और सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको चले पता कि मेरे अगला एक्जिविशन कब कहां और कैसे है और इसमें कौन से पांच लोग सामिल हूंगे तो वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करा ना भूले आज के लिए इतना ही धन्यवाद